राहूल गांधी ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को एक चिठी लिखी है जिसमें उन्होंने कश्मीरी पंडितों की चिंताओं को दूर करने के लिए उचित कदम उठाने की अपील की है भारत जोडो यात्रा जब कश्मीर में सफर कर रही थी तो वहां राहूल गांधी से मिलने के लिए प्रवासी कश्मीरी पंडितों का एक दल पहुंचा था राहुल गांदी से मुलाकात में उन्होंने बताया था कि जमू कश्मीर में टार्गेट किलिंग के बीच कश्मीरी पंडितों को घाटी में लौट कर काम करने के लिए मजबूर किया जा रहा है साथ ही उपरा जेपाल जो की मनोज असिनहा है उनके द्वारा कश्मीरी पंडितों के लिए बिखारी जैसे शब्दों का प्रयोग किया गया है इसकी शिकायत उन्होंने राहूल गांदी से की थी राहूल गांदी ने उनसे ये वादा किया था वो उनकी शिकायत प्रधान मंत्री तक जरूर पहुँचाएंगी अपने वादे के मुताबिक राहुल गांधी ने प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी को एक चिठी लिखी है जिसमें उन्होंने कश्मीरी पंडितों की चिंताओं को दूर करने के लिए उचित कदम उठाने की अपील की है क्या लिखा है राहुल गांधी ने सुनिये और अन्य लोगों की लगातार टार्गेट हत्याओं ने घाटी में डर और निराशा का महौल बना दिया है प्रधान मंत्री जी पूरे भारत को प्रेम और एकता के सूत्र में पिरोने के लिए जारी भारत जोडो यात्रा के जमू पड़ावने कश्मीरी पंडितों का एक प्रतिनीधी मंडल अपनी समस्याओं को लेकर मुझ से मिला उन्होंने बताया कि सरकार के अधिकारी उन्हें कश्मीर घाटी वापस काम पराने के लिए मजबूर कर रहे है इन हालातों में सुरक्षा और सलामती की पक्की घारंटी के विना उन्हें खाटी में काम पराने के लिए मजबूर करना एक निर्दई कदम है हालात की सुधरने और सामाने होने तक सरकार इन कश्मीरी पंडित कर्मिचारियों से अन्य प्रशास किये और जन सुविधा के कारियों में सेवाएं ले सकती है अपनी सुरक्ष और परिवार की चिंताओं को लेकर गुहार लगा रहे कश्मीरी पंडितों को आज जब सरकार से हम दर्दी और अपने पन की उम्मीद है तब उप्राजिपाल जी द्वारा उनके लिए बिखारी जैसे शब्दों का प्रयोग गैर जिम्मेदाराना है प्रधान मंत्री जी शायद आप स्थानिय प्रशासन की इस असमवेदन शील शैली से परिचुत ना हो मैंने कश्मीरी पंडित भाई बहनों को भरोसा दिया है कि उनकी चिंताओं और मांगों को आप तक पहुचाने का पूरा प्रयास करूंगा मुझे उम्मीद है कि ये सूचना मिलते ही आप इस बारे में उच्चत कदम उठाएंगे माता खीर भवानी की क्रिपा आप पर बनी रहे धन्यवाद रहुन गांधी